हर हर महादेब सूत जी कहते हैं मंदार की माला से जिन पार्वती जी का केस पास अलंकृत है और मुंडों की माला से जिन सिप जी की जटा अलंकृत है जो पार्वती जी दिब्वेवस्त्र धारन की हैं और जो सिप जी दिगंबर हैं स्री पार्वती जी तथा स्री सिप जी को परणाम करता हूँ रमनी कैलास परवत के सिखर पर बैठी हुई स्री पार्वती जी कहती है हे महिस्वर हमें कोई गुप्त ब्रत या पुजन बताईए जो सब धर्मों से सरल हो जिसमें परिश्रम भी कम करना पड़े लेकिन फल अधिक मिले हे नात यदि आप मुझे पर परसन नहों तो यह बिधान बताईए हे प्रभू किस तब ब्रत और दान आदी मध्य और अंत रहित आप जैसे महा प्रभू हमको प्राप्त हुए है सिप जी कहते हैं हे देवी सुनो मैं तुमको एक ब्रत जो मेरा सर्वस्व और छिपाने योग है लेकिन तुम्हारे प्रेम के बसी भूत होकर मैं तुम्हें बतलाता हूँ सिप जी ने कहा भारत वर्स में जैसे नच्छत्रों में चंद्रमा गरहों में सूरे वर्णों में ब्राहमन देपताओं में बिश्णु भगवान नदियों में गंगा पुरानों में महाभारत बेदों में सामबेद और इंदियों में मन स्रेष्ट है सब पुरानों और बेदों का सर्वस्व जिस तरक कहा गया है मैं तुम्हें एक प्राचीन ब्रत बतलाता हूँ एकरागर मन से सुनो जिस ब्रत के प्रफाव से तुमने मेरा आधा आसन प्राप्त किया है वह मैं तुमको बतलाऊंगा क्योंकि तुम मेरी प्रेयसी हो भादर प्रद मास में हस्त नचर से युक्त सुकल पक्ष की तृतिया तिथी को उसका अनुष्ठान मात्र करने से इस तुरिया सब पापों से मुक्त हो जाती है हे देवी तुमने आज से बहुत दिनों पहले हिमाले परवत पर इस ब्रत को किया था यह ब्रितांत मैं तुमसे कहूंगा पारवती जी ने पूछा हे नात मैंने क्यों यह ब्रत किया था यह सब आप के मुक्त से सुनना चाहती हूं उत्तर की ओर एक बड़ा रमनीक और परवतों में सरेष्ट ही मवान नामक परवत है उसके आस पास तरह तरह की भूमिया है तरह तरह के ब्रिच उस पर लगे हुए हैं नाना प्रकार के पक्षी और अनेक प्रकार के पसु उस पर निवास करते हैं वहां पहुँचकर गंधर्वों के साथ बहुत से देवता, सिद्ध, चारन, पक्षी गन, सरवदा, परसन्नमन से बिचरते हैं वहां पहुँचकर गंधर्व गाते हैं अब सराय नास्ती हैं उस परवत राज़ पे कितने ही सिखर ऐसे हैं जिन में इस फटिक रत्न और बैदूरे मनी आदी की खाने भरी हुई है यह परवत उचा तो इतना अधिक है कि मित्र के घर की तरह समझ कर आकास को असवर्स किये रहता है उसके समझत सिखर सदैव हीम यानी वर्फ से अच्छा दित रहते हैं और गंगा जल की ध्वनी सदा सुनाई देती रहती है हे परवती तुमने बाले काल में उसी परवत परत पस्या की थी बारह वर्सों तक तुम उल्टी टंग कर केबल धुआ पी कर रही 64 वर्सों तक सुखे पत्ते खा कर रही माग मास में तुम जल में बैठी रहती और बैसा की दुपरिया में पंचागनी तपती थी स्रावन महिने में जल बरस्ता तो तुम भूकी प्यासी रहकर मैदान में बैठी रहती तुम्हारे पिता इस तरह के कष्ट सहन को देखकर बहुत दुखी वे वे चिंता में पढ़ गये कि मैं अपनी कन्या किसको दूँ उसी समें नारज जी वहाँ आप पहुँचे मुनिसरेष्ट नारज जी उसमें तुम्हें देखने गये थे नारज जी को देखकर गिरी ने अर्धपाद आसन आधी देकर उनकी पुजा की और कहा है स्वामिन आप किसलिए आए है मेरा अहो भाग है आपका आगमन मेरे भगवान विश्णु के समान योग्यवर ब्रह्मा इंद्र और सिव इन में से कोई नहीं है इसलिए मैं यही कहूंगा कि आप अपनी करन्या भगवान विश्णु को ही देवें अब हीमान ने कहा भगवान विश्णु स्वें मेरी करन्या ले रहे हैं और आप यह संदेश कर आए हैं तो मैं उन्हें अपनी करन्या दूंगा हीमवान की इतनी बात सुनकर मुनी राज नारत आकास में बिलिन हो गए वे पितांबर संख चक्र और गदा धारी भगवान विश्णु के पास पहुंचे वहां हाँ जोरकर नारत जी ने भगवान विश्णु से कहा है सुनिए मैंने आपका विवाप पक्का करा दिया इधर हीमवान ने पार्वती के पास जाकर कहा है पुत्री मैंने तुम्हे भगवान विश्णु को दे डाली अब पिता की बात सुनकर तुम बिना उत्तर दिये ही अपनी सखी के घर चली गई वहीं जमीन पर पढ़कर तु उसको पूरा करने की चेश्टा करूँगी इसमें कोई संसय नहीं है परवती जी कहती है मेरी जो कुछ अभिलासहे उसे तुम प्रेम पुरवक सुनो मैं एक मात्र सिब जी को अपना पती बनाना चाहती हूँ इसमें कुछ भी संसे नहीं है मेरे इस बिचार को पिता जी ने ठुकरा दिया है इससे मैं अपने सरीर को त्याग दूँगी अब पारवती जी की यह बात सुनकर सक्षियों ने कहा कि सरीर का त्याग ना करो चलो किसी ऐसे बन में चले जहां तुम्हारे पिता को पता न लगे और इसी सलापर तुम जैसे वैसे बन में जाब पहुँची इधर तुम्हारे पिता घर-घर में तुम्हें खोजने लगे दूतों द्वारा ख़बर लेने लगे कि कौन देपता या किनर मेरी पुत्री को हर ले गया है और उन्होंने मन ही मन कहा मैं नारज जीज के आगे परतिग्या कर चुका हूँ अपनी पुत्री भगवान विश्णू को दूँगा ऐसा सोस्ते सोस्ते हिमवान मुर्चित हो गया ग्री राज को मुर्चित देखकर सब लोग हाहा कार करते वे दोड़ पड़े जब होस हुआ तो सब लोग पूछने लगे हे ग्री राज आप अपनी मुर्चा का कारण बताईए हिमवान ने कहा आप लोग मेरे दुख का कारण सुने ना मालूम कौन मेरी कन्या को हर ले गया है ऐसा नहीं हुआ कि उसे किसी काले साप ने काट लिया या सिंग ने खा लिया हाई हाई मेरी बैटी कहां गई किसी दुष्ट ने मेरी पुत्री को मार डाला ऐसा कहवे बायू के जोके से कापते हुए ब्रिश के समान कापने लगे इसके बाद हीमवान तुम्हें बनबन खोजने लगे वह वर्प भीब सीह भालू हिंसक जन्तूओं से भी बड़ा भयानक हो रहा था तुम भी अपनी सक्खियों के साथ उस वन में चलती चलती एक ऐसी जगह जहा पहुंची जहां एक नदी बह रही थी उसके रमनी तट पर एक बहुत बड़ी कंदरा थी तुमने उसी कंदरा में आस्रे बना लिया और मेरी एक बालू का मई परतिमा बना कर अपनी सक्खियों के साथ निराहार रहकर मेरी अराध्मा करने लगी जब भाद्र प्रदसुक लपक्च की हस्त युक्तित्रितियाती थी प्राप्थ हुई तब तुमने मेरा बिदिवत पूजन किया और रात भर जाकर गीत वाद्यादी से मुझे प्रसन करने में बिताया उस अबरत राज के प्रभाव से मेरा आसन डगमगा उठा जिससे मैं ततकाल उस अस्थान पर जा पहुँचा जहां तुम अपनी सक्खियों के साथ रहती थ तुमने कहा है देवता यदि आप मेरे उपर प्रसन नहें तुम मेरे पटी बने मेरे ततास तु कहकर कैलास परवत वर वापस आने पर तुमने वह प्रतिमान नदी में प्रभाहित कर दिए और सक्खियों के साथ उस महावरत का पारन किया ही मवान भी तब तक उस बन में तुम्हें खोशते वे आप पहुँचे थे चारो दिसाओं में तुम्हारी खोश करते करते वे ब्याकुल हो चुके थे इसलिए तुम्हारे आसरम के समी पहुँचते ही गिल पड़े थोड़ी देर बाद उन्होंने नदी के टत पर दो कन्याओं को सोते हुए देखा देखते ही उन्होंने तुम्हें चाती से लगा लिया और बिलख बिलख कर रोने लगे फिर पुछा पुछा पुत्री तुम सिंग ब्यागर आदी जंदों से भरे इस बन में क्यों आप पहुची पारवती जी ने उत्तर दिया है पिता जी मैंने पहले ही अपने आपको सिप जी के हाथों सौफ दिया था आपने मेरी बाट टाल दी इससे मैं यहाँ चलिया ही हीम बानने सांत्वाना दी कि है पुत्री तुम्हारे इच्छा के विरुदु कुछ ना करूंगा वे तुम्हें अपने साथ ले गए घर और मेरे साथ विभा करा दिये इसी से तुमने मेरा अरधासन पाया है तब से आज तक किसी के सामने मुझे यह प्रकट करने का अफसर प्राप्त नहीं हुआ था हे देवी मैं यह बताता हूँ इस ब्रत का नाम हरी ताली का नाम क्यों पड़ा तुमको सखिया हर ले गई थी इसी से हरी ताली का नाम पड़ा परवती जी ने कहा है प्रवू आपने नाम तो बताया अब इसकी बिदी भी बताईए इसका क्या पुर्ने फल है यह ब्रत कौन करें स्री सिप जी परवती जी से कहते हैं हे देवी मैंने समस्त इस्त्री जाती की भलाई के लिए यह उत्तम ब्रत बतलाया है जो इसरी अपने स्वभागे की रक्षा करना चाहती है वह यतना पुर्वक इस ब्रत को करे केले के खंबे आदी से सुसोबित एक सुन्दर मंडप बनावे उसमें रंग बिरंगे रेशमी कपडों से चंदोवा लगाकर चंदन आदी सुगंधी द्रव्यों से वह मंडप लिपवावे फिर संक भेरी मिर्दंग आदी बाजे बजाते वे लोग एकत्रित होकर तरह तरह के मंगलाचार करते वे उस मंडप में पारवती जी और सिप जी की प्रतिमा स्थापित करें उस रोज दीन भर उपवास कर बहुत से सुगंधी फूल सुगंध मनोहरधूप नाना प्रकार के नवैद आदी एकत्र करके मेरी पूजा करें और रात भर जागरन करें उपर जो जो बस्तुएं इसके बाद धूप दिप आदी से पूजन करें। पूजन करें तदंतर बिधी पुर्वक कथा सुनें और ब्रह्मन को वस्त्र गौ सुर्न आदी देवे एक चित्थ होकर इस्तिरी पुरूज दोनों एक साथ ब्रत का पूजन करें फिर वस्त्र आदी जो कुछ हो सके उसका संकल्प करें हे देवी जो इस्त्री इस प्रकार की पूजन करती है वो सब पापों से छूट जाती है और उसे साध जन्म तक सुख और सवभागे प्राप्त होता है जो इस्त्री तृतिया तिथी का ब्रत नाकर अनभक्चन करती है तो वो साध जन्म तक बंध्या रहती है और उसको बार ब तीज को अन खाने से सूकरी होती है, फल खाने से बंदरिया होती है, पानी पीने से जोंक होती है, दूद पीने से सापिनी और उस रोज सोने से अजगरी होती है, पती को दोखा देने से मुर्गी होती है, इसलिए सभी इस्तरियों को चाहिए कि बरत अवस्य करें, दूसरे द किस्त्री इस प्रकार ब्रत करती है वे opinion समान पती पाती है और वह जब मरने लगती तो तुम्हारे समान उसका रूप हो जाता है उसे सब प्रकार के संसारिग भोग और सायुज मुक्ति मिल जाती है इस घृत अलीका की ब्रतुर्टकता सुन लेने माद्र से प्राणी को एक हजार असो मेग और सेकडो ब्याज पे यग का फल प्राप्त होता है हे देवी मैंने यह सब ब्रतों में उत्तम ब्रत बतलाया है जिसके करने से प्राणी के सब पापों से छूट जाता है इसमें कुछ भी संसे नहीं है हर हर महादेव मैया पारवती कीजए गनेश जी कीजए अंत में आरती जरूर कीजएगा वैसे हम दो चार लाइन कह देते हैं आप इसी आरती को कीजएगा सी सिव गंग अरधंग पारवती सदा बिराजत कैलासी नंदी ब्रिंगी निर्त करत हैं गुन भक्तन सिव कीदासी सीतल मंद सुगंद पवन वह बैठे हैं सिव अविनासी करतगान गंधर्व सब्त सर राग रागिनी मधुरासी यक्छ रक्छ भैरव जहां डोलत बोलत हैं बनके बासी कोयल सब्द सुनावत सुन्दर भ्रमर करत हैं गुन जासी कल्प दूम अतुपारी जात तरूलाग रहे हैं लक्छासी काम धेन कोटिं जह डोलत करत फिरत हैं बिक्चासी सूरेकान्त संपरवत सोभित चंद्रकान्त संहमरासी चहो तोरितु नित फलत रहत हैं पुस पचड़त हैं वर्सासी देव मुनी जनकी भीड पड़त है निगम रहत जो नित गासी ब्रम्भा विसनु जाको ध्यावत धरत हैं कुछ सिवहम को फरमासी रिद्य सिद्ध के दाता संकर सदा आनंदित सुखरासी जिनकी सुमिरन सेवा करते तूट जाए यम की फासी त्रिसूल धर जी को ध्यान दिरंतन मन लगाए कर जो गासी दूर करो भी पदासिव तनु की जन्म जन्म सिव पदपासी कैलासी कासी केवासी अविनासी मेरी सुदली जो सेवक जान सदा चरनन को अपनो जान किपा कीजियो तुम तो प्रभुजी सदा दया मेर अभगुन मेरे सब धकियो सब अपराद छमा कर संकर किंकर की बिंती सुनियो हर हर महादेद